हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? माना कि अच्छे होंगे, नीट का एग्ज़ाम ओवर हो गया और काफ़ी बच्चों को लग रहा होगा कि मेरा शायद नीट में ना हो पाए, तो आप निराश ना हो। भविष्य में और भी तरीके हैं और हमारे पास और भी तरीके हैं मेडिकल कॉलेज में जाने के। जैसे आप बहुत से Professional course कराते हैं, बहुत सी सेंट्रल यूनिवर्सिटी, बहुत से अच्छे अच्छे मेडिकल कोर्स हैं, जैसे bachelor in physiotherapy, medical lab technology, radiotherapy, occupational therapy, ऐसे बहुत अच्छे अच्छे कोर्स हैं जिससे आप मेडिकल फील्ड में जा सकते हैं और अपना फ्यूचर को ब्राइट कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप नीट से ही आप एक मेडिकल फील्ड से अटैच हो सकते हैं। मैं मानता हूँ कि मेडिकल में जाने के लिए एक डॉक्टर एक अच्छा प्रोफेशन है, लेकिन ऐसे बहुत से कोर्स हैं जैसे bachelor in radiation therapy. Radiation therapy radiation therapy बताता है कि हम कैसे पेशेंट को डोज दें, कितना। डॉक्टर तो बस निर्धारित कर देता है कि भाई आपको इतना कि इस पेशेंट को ये डोज देनी है, पर देगा तो कौन? रेडिएशन थेरेपी वाला। आप ऐसे Professional course हैं कि जिससे आप मेडिकल फील्ड से डायरेक्ट अटैच होता है। तो मैं आपको इस वीडियो में ये समझाना चाहता हूँ कि हमारे, हमें टॉप को कोर्स ये बताना चाहूँगा कि टॉप यूनिवर्सिटियों में, टॉप मेडिकल कॉलेजों में कौन-कौन से कोर्स कंडक्ट कराए जाते हैं जिससे आपका फ्यूचर ब्राइट हो और आपको ऐसा ना लगे कि मैं कभी मेडिकल फील्ड से अटैच नहीं हो पाया। बेटा ड्रॉप पे ड्रॉप होते हैं और बच्चों को लगता है कि अब, अब नहीं होगा। इतना पैसा भी नहीं है बच्चों के स्टूडेंट के पेरेंट्सों के पास कि वो एम बी बी एस ही कर ले। तो इससे अच्छा है कि आप Professional course करें और अपना योगदान एक मेडिकल फील्ड में दें। मैं बताना चाहूँगा जैसे AMU हुआ और AIIMS है, AIIMS दिल्ली और AIIMS दिल्ली बहुत से Professional course कराता है जिससे आप मेडिकल फील्ड से अटैच हो सकते हैं। जैसे AIIMS दिल्ली कंडक्ट कराता है बैचलर इन ऑप्टोमेट्री। ऑप्टोमेट्री आँखों का जितना जितने भी लेंसेज होते हैं ये सब होते हैं कि रिफ्लेक्शन होता है और सब चीज़ क्या है वो ऑप्टोमेट्रिस्ट करता है। Bachelor in medical technology in radiography, जितने सीटी स्कैन हुए, एमआरआई हुए, अल्ट्रासाउंड हुए, डॉपलर हुए, बेरियम हुए, डार्क रूम असिस्टेंट हुए, ये सारे काम मेडिकल टेक्नोलॉजी इन radiography में आता है। Bachelor in dental operation room assistant, dental room operation room assistant ये बहुत अच्छा कोर्स है। Bachelor in dental hygiene, dental hygiene एक बहुत अच्छा कोर्स है और आपके फ्यूचर को बहुत अच्छा कर सकता है। Operation theatre technology, operation theatre technology ये होती है कि हाँ कैसे मैनेज करा जाएगा कि ऑपरेशन के लिए क्या-क्या चीज़ें को ज़रूरत है। Operation theatre टेक्नोलॉजी भी बहुत अच्छा कोर्स है और बहुत डिमांडेबल कोर्स है। इसकी इतनी वैकेंसियाँ निकलती हैं कि आप मैं बता नहीं सकता।
और ऐसे क्या है, AIIMS दिल्ली नहीं और भी भी AIIMS हैं जो इस कोर्स को कंडक्ट कराते हैं, पर लेकिन इसका एग्ज़ाम एक ही होता है और साल में एक बार एग्ज़ाम होता है और इसकी मेरिट के हिसाब से कोर्स को अलग अलग AIIMS में डिसाइड किया जाता है कि ये इस AIIMS में मिलेगा, इसमें मिलेगा। और जिसको रैंकिंग अच्छी होती है, जिस बच्चे के मार्क्स अच्छे आते हैं, जिसका कि मेरिट अच्छी होती है, मेरिट नहीं कह सकते कि जिसके एंट्रेंस एग्ज़ाम में मार्क्स अच्छे आते हैं, उसे AIIMS दिल्ली मिलता है। उसके अलावा भी AIIMS भुवनेश्वर हुआ, काफ़ी अच्छा वो है AIIMS भुवनेश्वर, जिससे आप अपना फ्यूचर को एक नई दिशा दे सकते हैं। AIIMS भुवनेश्वर में कोर्स कराए जाते हैं medical lab technology, operation theatre techno and anaesthesiology, medical technology and radiography, मैंने भी आपको बताया, मेडिकल टेक्नोलॉजी एंड Radiotherapy, ये कोर्स कराए जाते हैं। ये कुछ कोर्स तीन साल के होते हैं और कुछ कोर्स होते हैं चार साल के। जैसे Nursing हुआ, Nursing हुआ चार साल का होता है। अगर बीएससी Nursing करेंगे तो वो चार साल का हुआ। एक होता है आप जीएनएम के बात करेंगे तो वो दो साल का पड़ता है। और कुछ होते हैं जैसे बीएससी dental hygiene होता तो तीन साल का है, लेकिन इसमें छः महीने की इंटर्नशिप होती है और इंटर्नशिप से आप बहुत अच्छा एक्सप्लोर करेंगे कि भाई AIIMS की लाइफ तो अलग ही होता है। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि हाँ मैंने मेडिकल फील्ड में नहीं एंटर हुआ। और और भी फ्यूचर है, हर एक जन डॉक्टर ही तो नहीं बनेंगे, और भी कुछ बनेंगे बच्चे, ठीक है। तो निराश नहीं हो। और ऐसे ही एक central university A M U, A M U भी बहुत अच्छी है। AMU का सबसे अच्छा मैं बताना चाहूँ तो AMU का सबसे अच्छा है मेडिकल। AMU का भी PARAMEDICAL बहुत अच्छा है, जिससे आप अपने फ्यूचर को एक नई दिशा दे सकते हैं। जैसे AMU में होता है ऑपरेशन ऑप्टोमेट्री, आँखों वाला, operation theatre technology, dialysis therapy and technology, medical radiology and image technology, medical laboratory laboratory and science and physiotherapy, diploma in dental hygiene and diploma in dental mechanism, ये कोर्स कराए जाते हैं बैचलर के साथ। ये सारे बैचलर कोर्स हैं, ऑप्टोमेट्री और ये हुआ मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी, फिजियोथेरेपी, ये सारे बैचलर कोर्स हैं ना। उसके साथ में dental hygiene हुआ और डिप्लोमा इन dental mechanics, ये डिप्लोमा कोर्स हैं जो कि AMU में कंडक्ट कराए जाते हैं और आपके लिए काफ़ी बेटर रहेंगे एज अ मेडिकल स्टूडेंट। आप इस कोर्स को करने के बाद एक एज अ मेडिकल स्टूडेंट कहलाए हो जाओगे। एक आती है Banaras Hindu university. Banaras Hindu university काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है और हमारे देश की जानी मानी यूनिवर्सिटी है, जो कि हमारे लिए और हमारे देश के लिए काफ़ी अच्छा योगदान करती है।
Banaras Hindu University में काफ़ी सारे कोर्स कराए जाते हैं, PARAMEDICAL, Professional course. इससे आप Professional course कराया जाएगी, मतलब प्रोफेशनल आप किसी काम में एक अच्छे हैं, मतलब आप एक मतलब प्रोफेशनल हैं, मतलब जैसे कहते हैं ना, प्रोफेशनल बोलते हैं कार्डियोलॉजिस्ट, एक प्रोफेशनल आ जाता है, तो आप किसी काम में प्रोफेशनल हो जाएंगे, समझ रहे हो बच्चों। तो ये हुआ BHU। BHU अच्छी है, काफ़ी रैंकिंग में अच्छी आती है, मेडिकल फील्ड की रैंकिंग में काफ़ी अच्छी रहती है। और BHU में काफ़ी PARAMEDICAL course होते हैं। मैं बताना चाहता हूँ कौन-कौन से PARAMEDICAL course होते हैं। BSc in Nursing AMU में भी होता है, AIIMS में भी होता है। B, BOT bachelor in occupational therapy, BPT bachelor in physiotherapy, B pharma, B pharma, B pharma यहाँ पर होता है, बी फार्मा इन आयुर्वेदा, आयुर्वेदिक की लैंग्वेज, इसमें चरक वरक किताब पढ़ाई जाती है, चरक संहिता हुई, और आयुर्वेदिक की काफ़ी अच्छी नॉलेज मिलती है, और रसायन विज्ञान, इसमें काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ों को पढ़ाया जाता है और फार्मेसी की नॉलेज दी जाती है आयुर्वेदा में। और आगे आती है एक और सेंट्रल यूनिवर्सिटी जिसका नाम है Jamia Milla islamia, और ये भी टॉप यूनिवर्सिटी है इंडिया की, और इस टाइम 2022 की रैंकिंग में थर्ड रैंकिंग ली है। और इसका भी एक medical course है bachelor in physiotherapy, bachelor in physiotherapy Jamia Millia Islamia new Delhi में स्थित है, और ये कराती है बैचलर इन फिजियोथेरेपी। और फिजियोथेरेपी एक अच्छा कोर्स है और आप सीधे अटैच हो सकते हैं पेशेंट से और उसकी परेशानी को समझ सकते हैं और आप उसको का ट्रीटमेंट कर सकते हैं विदाउट यूजिंग अ ड्रग्स। और फिजियोथेरेपी एक अच्छा कोर्स है और मैं आगे इनके ऊपर और बताना कोशिश करूंगा और इनका मैं एक लाइव कोर्स कंडक्ट कराऊंगा जिससे आप इन, इन इंस्टीट्यूटों में एडमिशन ले सकें, क्योंकि मैंने भी ये टेस्ट क्वालिफाई करें, मैं भी इन यूनिवर्सिटियों से पढ़ा हूँ, तो मैं आपको और अच्छी गाइडेंस दे सकता हूँ। और इससे आप एंटर होंगे और आपका फ्यूचर काफ़ी बेटर रहेगा और, और लाइव इंटरेक्शन होगा। और मेडिकल फील्ड में जब तक आप एक किसी अच्छी सेंट्रल यूनिवर्सिटी से नहीं करते हैं तो आपको एक अच्छा अनुभव नहीं हो पाता है। प्राइवेट यूनिवर्सिटी में क्या होता है, इतनी अच्छी प्रैक्टिस नहीं करा पाते जितना, जितना सेंट्रल यूनिवर्सिटी में प्रैक्टिस होती है। तो बेटा आज के लिए इतना ही, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अच्छे उसके लिए।